आज हम बात करेंगे b.ed 2nd Year का KNOWLEDGE AND CURRICULUM, KNOWLEDGE AND CURRICULUM, ठीक है। तो ये पेपर है, इसका कोड क्या है? b.ed दो टू हंड्रेड वन। क्या है? b.ed 201, प्रथम प्रश्न पत्र, ठीक है। तो वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है और इस पे हम पहले यूनिट की बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ज्ञान सर्वोच्च सद्गुण है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? तो ज्ञान सर्वोच्च सद्गुण है, यह कथन किसका है? तो यह कथन होगा सुकरात। क्या है? सुकरात का है। अरस्तु, प्लेटो, इन सभी का नहीं है, ये सुकरात का है, ठीक है। किसने कहा कि ज्ञान ही शक्ति है? किसने कहा है कि ज्ञान शक्ति है? किसने कहा यह ज्ञान शक्ति है? अरस्तु, प्लेटो, सुकरात, रसेल। तो ये किसने कहा ज्ञान ही शक्ति? तो ज्ञान ही शक्ति किसने कहा था? सुकरात नामक वैज्ञानिक ने कहा था, मतलब ये एक राइटर थे, ठीक है। तो क्यूरिकुलम, क्यूरिकुलम शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? तो यह लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी? तो ये लैटिन भाषा के क्यूरेरर, क्या है? क्यूरेरर नामक शब्द से हुई थी। किस नाम से? क्यूरेरर नामक शब्द से हुई थी। तो याद रखिएगा ये क्यूरेरर नामक शब्द से हुई है। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं। जीन पियाजे का संबंध निम्नलिखित में से किस प्रकार के विकास से है? तो नैतिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, संवेगात्मक विकास, सांस्कृतिक विकास। तो इसमें सही होगा संज्ञानात्मक विकास। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये 2016 और 17 में आया हुआ है और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। उपनिषद में ज्ञान हेतु किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? शिक्षा, संस्कार, विद्या, मूल्य। तो ये विद्या के लिए उपनिषद में ज्ञान हेतु किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है किसमें? विद्या में। किसमें? विद्या में किया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ज्ञान, ज्ञान एक साध्य है, साधन है, दोनों है, परिस्थिति एक परिस्थिति है। तो इसका आंसर सही होगा ज्ञान एक दोनों है। क्या है? साध्य भी है, साधन भी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ज्ञान, ज्ञान एक ऐसी शक्ति है जिसकी सहायता से कोई भी कार्य किया जा सकता है। क्या होता है? ज्ञान ऐसी अवस्था है जिसमें से कोई भी कार्य किया जा सकता है। किसने कहा था? अरस्तु ने, रूसो के अनुसार, सुकरात के अनुसार किसने कहा था? ज्ञान एक ऐसी शक्ति है जिसकी सहायता से कोई भी कार्य किया जा सकता है। तो ऐसा किसने कहा था? सुकरात ने कहा था। किसने कहा था? सुकरात ने। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला, सत्य स्वयं प्रकाशित होता है, यह कहा गया है किसके द्वारा कहा गया? तत्व मीमांसा दर्शन के द्वारा, जैमिनी मीमांसा दर्शन के द्वारा, ज्ञान मीमांसा दर्शन के द्वारा, मूल्य मीमांसा दर्शन के द्वारा। तो इसका आंसर सही होगा जैमिनी मीमांसा दर्शन के द्वारा। किसके द्वारा? जैमिनी मीमांसा दर्शन के द्वारा किया गया है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला, अगले में जैसे कि दिया गया है प्रकृतिवादी विचारधारा के प्रवर्तक है कौन है? रूसो, रूसो, प्लेटो, अरस्तु, सुकरात। तो इसमें होगा रूसो। प्रकृतिवादी विचारधारा के जो प्रवर्तक है वो रूसो हैं। कौन है? रूसो। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इसमें दर्शन की कौन सी शाखा ज्ञान से संबंध रखती है? तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा, तर्कशास्त्र। तो इसमें होता है दर्शन की कौन सी क्या शाखा ज्ञान से संबंध रखती है? ज्ञान मीमांसा। कौन? ज्ञान मीमांसा। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं इसका। तो इसमें ज्ञान प्राप्ति का साधन है संवेग, भाषा, ज्ञानभूति, उपयुक्त सभी। क्या होता है? उपयुक्त सभी होता है। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला, अगले टॉपिक्स में बात कर लेते हैं ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया। क्या होता है? ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया क्या होती है? तो ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया समझना, सोचना, विश्लेषण एवं संश्लेषण, उपयुक्त सभी। तो इसमें सही होगा उपयुक्त सभी सही है। क्या है? उपयुक्त सभी सही है। क्या है? उपयुक्त सभी सही है। तो इसका चलिए देख लेते हैं। तो उपयुक्त सभी सही है। ठीक है, तो श्री भगवत गीता के अठारहवें अध्याय में ज्ञान की, ज्ञान को कितने भागों में बांटा गया है? मतलब कि श्रीमद् भगवत, मद भगवत गीता के अठारहवें अध्याय में ज्ञान को कितने भागों में बांटा गया है? एक भाग में, दो भाग में, तीन भाग में, चार भाग में। तो इसमें बांटा गया है तीन भाग में। कितने भाग में? तीन भाग में बांटा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? तीन भाग में। कितने भाग में? तीन भाग में। ठीक है, अब देखिए दर्शन, दर्शन क्या होता है? दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, यह कथन है किसका है? दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, यह कथन किसका है? फिक्टे का, सुकरात का, अरस्तु का, रूसो का। तो इसका आंसर होगा फिक्टे, फिक्टे का। दर्शन, दर्शन जो दर्शन ज्ञान का विज्ञान है। दर्शन क्या है? विज्ञान है, ज्ञान का विज्ञान है। तो ऐसे किसने कहा? फिक्टे का है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला क्वेश्चन है। जैसे निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान जैन दर्शन में सम्मिलित नहीं है? तो मति ज्ञान, मति ज्ञान, श्रुति ज्ञान, अवधि ज्ञान और शब्द ज्ञान। तो इसमें सही होगा आंसर शब्द ज्ञान। क्या होगा? शब्द ज्ञान। मतलब जैन दर्शन में क्या है, सम्मिलित होते हैं तो वो कौन है? शब्द ज्ञान। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला। निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान न्याय दर्शन के अंतर्गत नहीं आता है? मतलब न्याय दर्शन के अंतर्गत नहीं आता है प्रत्यक्ष ज्ञान, अनुमेय ज्ञान, उपमेय ज्ञान और केवल ज्ञान। तो इसमें होगा केवल ज्ञान। क्या होगा? कौन सा ज्ञान न्याय दर्शन के अंतर्गत नहीं आता? तो केवल ज्ञान है। प्रत्यक्ष ज्ञान आता है, अनुमेय ज्ञान आता है, उपमेय ज्ञान आता है, लेकिन क्या है, केवल ज्ञान नहीं आता है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। पाठ्याचार्य को प्रभावित करने वाला कारक है। कौन है पाठ्याचार्य को जो प्रभावित करने वाला, पाठ्याचार्य को प्रभावित करने वाला कारक कौन है? राष्ट्र की शिक्षा की नीति, परीक्षा प्रणाली, शासन की नीतियां, उपयुक्त सभी। तो इसमें सही आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी। क्या होगा? उपयुक्त सभी। ठीक है, तो प्रधानाध्यापक जन्मजात व निर्मात दोनों होते हैं, निर्मित दोनों होते हैं। प्रधानाध्यापक और जन्मजात व निर्मित दोनों होता है। यह किसने कहा था? जी रीडर और ब्रे, पी रेन, फिने। तो इसका आंसर होगा फिने। कौन होगा? फिने। कौन होगा? तो इसका आंसर जो होगा फिने होगा। तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? निम्न में से कौन सा कथन, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ज्ञान संस्कृति का ठहराव लाता है, ज्ञान संस्कृति का संरक्षण करता है, ज्ञान संस्कृति और हस्तांतरण करता है, ज्ञान संस्कृति का विकास करता है। तो इसका सही होगा ज्ञान सांस्कृतिक ठहराव लाता है। नेक्स्ट, तो अगला देख लेते हैं। इसमें जैसे ज्ञान की विशेषता, ज्ञान की विशेषता है ज्ञान शक्ति, ज्ञान सभ्यता, ज्ञान असीमित, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाता है? उपयुक्त सभी। ज्ञान की विशेषता क्या है? ज्ञान शक्ति भी हो सकती है, ज्ञान सभ्यता है और ज्ञान असीमित है। ये यानी ये तीनों सही है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला, भारत के विधान संविधान में किस अनुच्छेद में लिखा गया है कि शिक्षा सबके लिए है? अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद पैंतीस, अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद सत्रह। तो इसका सही होगा अनुच्छेद क्या हो जाएगा? पैंतालीस। इसका आंसर भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में लिखा गया है कि शिक्षा सबके लिए है? तो अनुच्छेद 45। क्या होगा? अनुच्छेद 45। तो अनुच्छेद 45 के अंतर्गत क्या है? शिक्षा सबके लिए उपयोगी होती है। ठीक है, तो आपत, आपत वचन का संबंध है इंद्रिय अनुभव से, बुद्धि तर्क से, उपयुक्त दोनों से। यह ज्ञान व्यक्ति विशेषज्ञों में विश्वास करके प्राप्त होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? दा। तो क्या होगा? दा। यह ज्ञान व्यक्ति को विशेषज्ञों में विश्वास करके प्राप्त होता है। एकाग्र, एकाग्रता की शक्ति ज्ञान के संचित भंडार की एकमात्र कुंजी है। तो ये कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती के अनुसार। क्या होगा? स्वामी दयानंद सरस्वती के अनुसार, स्वामी विवेकानंद के अनुसार, दोनों के अनुसार, लॉक के अनुसार। तो इसका आंसर होगा ब नंबर। क्या होगा? बा, स्वामी विवेकानंद के अनुसार। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला क्या होगा नेक्स्ट में, तो चलिए देखते हैं। इसमें जैसे कि मान लिया जाए, नेक्स्ट है अंतः प्रज्ञा प्रणाली के समर्थक मतलब विचारक हैं हेनरी बर्गसे, हेनरी मेन, रूसो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही होगा हेनरी बर्गसे। कौन था? हेनरी बर्गसे। अनुभववादी शिक्षा का जनक है कौन है ये? तो इसमें क्या सही होगा? आ, हेनरी बर्गसे। अंतः प्रज्ञा प्रणाली के समर्थक विचारक कौन थे? तो ये आपका सही होगा पहला, हेनरी बर्गस। ठीक है, अनुभववादी शिक्षा का जनक है, अनुभववादी शिक्षा का जनक है कौन हो सकता है शिक्षा का जनक? तो अनुभववादी शिक्षा का जनक है रूसो, जॉन लॉक, प्लेटो, सुकरात। तो इसका सही होगा जॉन लॉक। क्या था? अनुभववादी शिक्षा का जनक है जॉन लॉक। ठीक है, कौन है? John Locke. अगला देखिए, आत्मानुभूति का अर्थ है मस्तिष्क का ज्ञान, आत्मज्ञान, संसारिक ज्ञान, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें सही होगा आत्मज्ञान। क्या होगा? आत्मज्ञान इसका सही आंसर होगा। ठीक है, प्लेटो ने विकास किया है संवाद विधि, मनन विधि, आगमन विधि, निगमन विधि। तो इसका सही होगा आंसर संवाद विधि द्वारा। क्या होगा? संवाद विधि द्वारा। मतलब प्लेटो ने विकास किया है किसके द्वारा? संवाद विधि के द्वारा किया था। ठीक है, अगला देख लीजिए। अगले में कौन सा, कौन सा यूनानी दार्शनिक आध्यात्मिक के साथ साथ वैज्ञानिक भी था? प्लेटो, अरस्तु, सुकरात, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर सही होगा बा, अरस्तु। कौन सा यूनानी दार्शनिक? तो मतलब कि यूनानी दार्शनिक कौन था? अरस्तु थे। कौन थे? अरस्तु थे। तो अरस्तु नामक वैज्ञानिक थे, ठीक है। तो अद्वैत वेदांत के प्रतिपादक कौन थे? शंकराचार्य, विवेकानंद, जैमिनी, स्वामी विवेकानंद। तो स्वामी दयानंद। तो ये कह सकते हैं स्वामी दयानंद कौन थे? मतलब एक महा-, महात्मा थे। तो इसमें अद्वैत वेदांत के क्या है प्रतिपादक कौन थे? शंकराचार्य। कौन थे? शंकराचार्य थे, ठीक है। तो इसका आंसर यही होगा। तो प्रकृति को बालक की सबसे बड़ी शिक्षिका कौन मानता है? प्लेटो, सुकरात, अरस्तु, रूसो। तो इसका नाम होगा प्रकृति को बालक की सबसे बड़ी शिक्षिका कौन मानता है? रूसो। कौन मानता है? रूसो मानता है। तो इसमें क्रियात्मक ज्ञान किसके, कि, मतलब क्रियात्मक ज्ञान किसके विचारों पर आधारित है? किसके विचार पर? जॉन ड्यूबी। किसके आधार पर? मतलब कि जॉन, जो जॉन ड्यूबी थी, मतलब क्रियात्मक ज्ञान उसी पर आधारित होता है। किस पे? जॉन ड्यूबी के अनुसार, ठीक है। अगला देखते हैं, अनुभव मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक है। मतलब अनुभव मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक है। किसने कहा था? जो अनुभव होता है, मतलब कि अनुभव मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक है। यह कथन किसने दिया था? हॉब्स ने दिया था, लॉक ने दिया था, रूसो, प्लेटो। तो इसका आंसर जो दिया था लॉक। क्या दिया था? लॉक। लॉक मीन्स क्या होता है? ताला भी होता है, लेकिन लॉक एक वैज्ञानिक थे। क्या थे? लॉक। तो अनुभव मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक है और ये किसने कहा था? लॉक नामक वैज्ञानिक ने कहा था, ठीक है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। इमाइल पुस्तक है रूसो की, अरस्तु की, प्लेटो की, सुकरात की। तो इसका आंसर सही होगा रूसो की। तो इमाइल पुस्तक जो लिखी गई है तो किसके द्वारा लिखी गई? रूसो की। रूसो, रूसो के द्वारा। किसके द्वारा? रूसो के द्वारा लिखी गई थी। अब अगला देखिए, रिपब्लिक, रिपब्लिक का रचयिता कौन है? रिपब्लिक का रचयिता कौन है? तो इसका कौन होगा? प्लेटो। कौन थे? प्लेटो नामक वैज्ञानिक थे, मतलब प्लेटो सही होगा। क्या होगा? प्लेटो। मतलब रिपब्लिक का रचयिता कौन है? प्लेटो। ये 2018 में आया है, b.ed 2018 में आया था, ठीक है। यानी nd Year का क्लास है। कौन है? KNOWLEDGE AND CURRICULUM में बताया जा रहा है आपको, ठीक है। तो ये वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और ये सिलेबस जो पढ़ाया जा रहा है ये Agra University का है। किसका है? Agra University.
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। किस प्रसिद्ध आदर्शवादी दार्शनिक ने ज्ञान प्राप्ति की प्रश्नोत्तर विधि का विकास किया है? किसका किया है? प्रश्नोत्तर विधि का विकास किया है प्लेटो, सुकरात, अरस्तु, रूसो। तो इसका आंसर सही होगा सुकरात। कौन था? सुकरात। किस प्रसिद्ध आदर्शवादी दार्शनिक ने ज्ञान प्राप्ति का प्रश्नोत्तर विधि का विकास किया है? वो कौन थे? सुकरात थे। कौन थे? सुकरात। तो ये सुकरात थे। कौन थे? सुकरात। तो अगला देखते हैं, परिवार के द्वारा दिया जाने वाला ज्ञान होता है अनौपचारिक ज्ञान, औपचारिक ज्ञान, दोनों असंचारित ज्ञान। तो अनौपचारिक ज्ञान जो परिवार के द्वारा हमें ज्ञान देते हैं या हम परिवार के द्वारा किसी बच्चे को ज्ञान दिया जाता है तो वो अनौपचारिक ज्ञान होता है। कैसा ज्ञान होता है? अनौपचारिक ज्ञान होता है। कौन सी विशेषता ज्ञान की विशेषता नहीं है? कौन सी विशेषता ज्ञान की विशेषता नहीं है? तो इसका जो आंसर होगा ज्ञान शक्ति है। ज्ञान, ज्ञान कभी समाप्त नहीं होता है। सत्यता की ही ज्ञान है। ज्ञान की सीमा है। तो इसमें सही होगा ज्ञान की सीमा है। तो इसमें ज्ञान की जो सीमा, ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ज्ञान की असीमित होता है, ज्ञान किसी भी तरह का हो सकता है, ठीक है, इसकी कोई सीमा नहीं होती है, ठीक है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगले टॉपिक्स में, अगले टॉपिक्स की बात कर रहे हैं तो ये जो टॉपिक्स है अगले की, जैसे इसमें दिया जाता है, तो इसके लिए हमें क्या है देखो, तो पहला है ज्ञान का मतलब ज्ञान को, मतलब ये कह सकते हैं ज्ञान को वैध बनाती है, मतलब वैलिड बनाती है। कल्पना, सूचना, औपचारिक शिक्षा, सत्यता। तो ज्ञान को वैध बनाने वाली सामग्री क्या बोलते हैं? औपचारिक। क्या बोलते हैं? औपचारिक, ठीक है। तो संस्कृति निर्भर है किस पे? ज्ञान पर, दर्शन पर, व्यवहार पर, इंद्रियों पर। तो जो ज्ञान होता है, संस्कृति निर्भर है किस पर? ज्ञान पर। अगर हमको ज्ञान है, अगर हमें ज्ञान किसी प्रकार का है, अगर मान लिया जाए ज्ञान अच्छे से प्राप्त हो गया है तो हमारी संस्कृति भी अच्छी रहेगी। इसलिए ज्ञान होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। स्वाभाविक ज्ञान को प्रागुण, प्रागनुभाविक ज्ञान किस शिक्षा शास्त्री ने माना है? तो इसको किसने माना था? शिक्षा शास्त्री किसने माना था? मतलब शिक्षा शास्त्री और प्रागनुभाविक ज्ञान किस शिक्षा शास्त्री ने माना था? मैकडूगल। कौन था? मैकडूगल। तो यहाँ पे क्या होगा? मैकडूगल है। क्या है?
मैकडूगल नामक वैज्ञानिक ने इसको बताया था। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रसिद्ध आदर्शवादी दार्शनिक सुकरात ने ज्ञान प्राप्ति की किस विधि के विकास पर बल दिया है? तो संवाद विधि, आगमन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, समस्या समाधान विधि। तो इसका सही आंसर होगा प्रश्नोत्तर विधि की सहायता से। किसकी सहायता से? प्रश्नोत्तर विधि की सहायता से, ऐसा बताया गया है। अब देखो अगला क्वेश्चन देखो, ज्ञान लोगों की बुद्धि और योग्यता में विद्यमान ज्ञान, विद्यमान ज्ञात और उपस्थिति होने का योग है। तो इसको किसने बताया था? आंद्रे बुद्रो के अनुसार, तेकोची के अनुसार, सुकरात के अनुसार, लॉक के अनुसार। तो इसका आंसर सही होगा लॉक के अनुसार। किसके अनुसार? लॉक के अनुसार बताया गया है। ठीक है, अब अगला देखते हैं, वर्तमान समय में दस से प्लस टू प्लस थ्री फार्मूले पर आधारित शिक्षा दी जाती है। किस पे? दस दो प्लस तीन, मतलब ये शिक्षा दी जाती है। तो ये शिक्षा किस पर आधारित होती है? तो ये अनौपचारिक पे। किस पे? किस पे होगी? अनौपचारिक की औपचारिक। तो ये जो शिक्षा दी गई है ये औपचारिक पर आधारित होती है। किस पे? औपचारिक शिक्षा होती है। ठीक है, तो इसे हम औपचारिक शिक्षा कहते हैं। किसके अनुसार मुझे पुस्तकों से घृणा है क्योंकि ये बालकों के लिए अभिशाप है? क्या है? मुझे पुस्तकों से घृणा है क्योंकि ये बालकों के लिए क्या है? अभिशाप है। ऐसा किसने कहा था? लॉक ने, सुकरात ने, प्लेटो ने, रूसो ने। ऐसा किसने कहा? रूसो नामक वैज्ञानिक ने कहा था। अगला देखो, परिमाणवाद की उत्पत्ति कहाँ से हुई? जर्मनी से, अमेरिका में, फ्रांस में, इंग्लैंड में। तो इसका आंसर सही होगा अमेरिका में। परिमाणवाद की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? अमेरिका में हुई थी। कहाँ पे? अमेरिका में। अगला देख लो, यथार्थवादी विचारधारा का जन्म हुआ है पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में, बीसवीं शताब्दी में। तो इसका आंसर सही होगा क्या? सत्रहवीं शताब्दी। क्या होगा? सत्रहवीं शताब्दी में यथार्थवादी विचारधारा का जन्म हुआ था। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, कुछ करने या क्रिया करने की क्षमता ही ज्ञान है, यह कथन किसका है? कार्ल श्वेबी, सुकरात, लॉक, अरस्तु। इसका क्या है? कार्ल श्वेबी। क्या है? कार्ल श्वेबी। इसका आंसर सही होगा कार्ल श्वेबी। तो इसमें अगला देख लीजिए, राष्ट्रीय पाठ्याचार क्या है? पाठ्याचार 2009 के अब तक कितने प्रारूप जारी हुए थे? पाँच, चार, तीन, दो। यह कह सकते हैं इसका आंसर सही होगा पाँच। क्या होगा? राष्ट्रीय पाठ्याचार दो तक कितने प्राइमरी किए गए हैं? पाँच किए गए। कितने? पाँच। तो इतना आंसर सही होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। रूसो ने शिक्षा के तीन मूलभूत स्रोत बताए हैं, जो प्राकृतिक माता पिता, प्राकृतिक खेल वस्तुएं, प्रकृति मनुष्य वस्तुएं, प्रकृति घर विद्यालय। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रकृति मनुष्य वस्तुएं। क्या होगा? प्रकृति मनुष्य वस्तुएं, ठीक है। तो इसका यही आंसर सही होगा, ठीक है। तो ये आज की क्लास यहीं तक, ठीक है, ठीक है। तो यहीं तक आज आपकी क्लास होगी। उनचास क्वेश्चंस हुए हैं, आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। Thank you class.